यह आप देख पा रहे हैं यह सोनी कंपनी का हेड़पून है और एक साइड लेप साइड में स्पिकर का प्रोब्लेम है नहीं बज रहा है मैंने उसको खोल के सब टेस्ट कर लिया है जो इस साइड में मैं सॉल्डारिंग खोल के वायर सब टेस्ट कर लिया है जो अंदर में कुछ कटा तो नहीं हुआ है और इस तरफ से यहां से आया है इस तरफ से मैंने भी खोल के उसको चेक कर लिया है तार बगरा कुछ नहीं कटा है लाश्ट में हम इसको जो यह वाला यारफून है इसको हम इसको खौल के देखेंगे जो उसमें कुछ प्रब्लेम तो नहीं है देखिए यहां पर हम खोल लेंगे देखिए यहां पर एक तार तूट गया है यहां पर आप देख पा रहे हैं एक तार तूट गया है यह वाला तार यह वाला दिखिए यह तार तूटने के बज़े से लेप्ट साइट काम नहीं कर रहा था यह हड़ पॉन और आप इस अब हम को सोल्डरिंग कर लेंगे यहां पर कि देखिए मैं इसको सोल्डरिंग कर लिया हूं कि सोल्डरिंग हो गया है अब उसको चेक कर लेंगे आपका भी स्पिकर कट गया हो तो आप यह स्पिकर खराब भी हो गया होगा तो इस तरह के देखिए इस तरह के पुराने जो हैड़ पॉन होते हैं आप उसको खौल के यह सपिकर आब ये स्पिकर में भी आप लगा सकते हैं ये खूलकर आप इसमें भी लगा कि ठिक कर सकते हैं तो आप हम चेक कर लेंगे ये ठिक हुआ है का नहीं इस तरह से आप भी अपने घर में हेड़पोन बगर आए सोनी कंपनी हो या कोई भी ब्लूटूथ हो हेड़पोन हो आप घर में बहुत अच्छी तरीका से ठीक कर सकते हैं मेरे वीडियो आपको अच्छा लगे तो एक लाइक कर दीजे